हेलो दोस्तों, welcome to cook with Aizah. तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ प्याज के पकौड़े जो बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। तो चलिए देखते हैं कि मैंने इसे किस तरह बनाया है। तो यहाँ पर मैंने चार बड़े प्याज लिए थे, उसको इस तरीके से स्लाइस में कट कर लिया है। तो यहाँ पे हम स्लाइस से कट करने के बाद हम इसे हाथों की मदद से खुला कर देंगे। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। तो मैं नमक अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर रही हूँ, आपका जितना मटेरियल होगा आप उस हिसाब से नमक को ऐड करना। साथ ही यहाँ पे मैंने क्रश कोरिएंडर लिया है, अक्खा धनिया, उसे दरदरा पीस कर लिया है तकरीबन टू टेबल स्पून के करीब। साथ ही यहाँ पर मैंने वन टीस्पून हल्दी पाउडर ली है, हम इसे भी इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है ज़ीरा वन टीस्पून, अब हम इसे भी इसमें ऐड कर देंगे। सबसे मेन Ingridant है इसका कॉर्नफ्लोर, ये जिससे एक भजिया जो है, पकौड़ा जो है बहुत क्रिस्पी बनेगा। तो ये तकरीबन थ्री टेबल स्पून मैंने कॉर्नफ्लावर लिया था और फाइव टू सिक्स टेबल स्पून मैंने बेसन लिया है। हम इन सारी चीज़ों को एक साथ मिला देंगे। फिर मैंने यहाँ पे तीन से चार हरी मिर्चें ऐड कर दी हैं। आप अपने हिसाब से जितना तीखा खाते हो उस हिसाब से हरी मिर्चें ऐड करना और इसको अच्छे से हाथों की मदद से मिक्स कर लेंगे। हमें इसे दबाकर प्रेस नहीं करना है, उसका उसको अच्छे से सिर्फ हल्के हाथों से हमें मिक्स करना है। साथ ही मैंने यहाँ पे आधा ग्लास पानी लिया था, तो हम इसमें पानी का इस्तेमाल करेंगे ताकि हम प्याज को ज़्यादा मसलें ना, प्याज ऐसी अक्खे के अक्खे रहे, अच्छा उसको मसल कर हम पूरा उसका पानी ना करें। तो अब हम इसमें पानी डाल के इसे पीस लें, मिक्स कर देंगे, क्योंकि अगर हम प्याज को ज़्यादा मसलेंगे तो प्याज नरम हो जाएगी और फिर हमारा जो पकौड़ा है, अनियन पकौड़ा, Pyaz ka pakoda, वो क्रिस्पी नहीं होगा। तो यहाँ पर मैंने एक तरफ मीडियम फ्लेम पे ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा एक-एक करके हम पकौड़ा डालते जाएंगे ऑयल के अंदर। तो आप देख सकते हो कि मैं कैसे डाल रही हूँ, ना हमें इसे कोई शेप देना है ना कोई गोल करके डालना है, सिर्फ उठाना है और इसे ऑयल के अंदर सिर्फ छोड़ देना है। और हमें भजिए को जो है बहुत ही लो फ्लेम पे, बिल्कुल भी मीडियम फ्लेम पे ही भी नहीं और हाई फ्लेम पे भी नहीं, बिल्कुल ही लो फ्लेम पे हमें भजिया को फ्राई करना है, प्याज के पकौड़ों को फ्राई करना है अच्छे से अलट पलट करते हुए। कम से कम इसे फ्राई होने के लिए छः से सात मिनट लगेंगे लो फ्लेम पे। तो हम लो फ्लेम पे भजिए को अच्छे से अलट पलट करते हुए फ्राई कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इस तरीके से आप ज़रूर बनाकर देखना अपने किचन में और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ अपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेगी, वो भी फ्री में। तो आप देख सकते हो जब हल्का हल्का कलर आ चुका तो मैंने इसे अच्छे से पलट कर दिया है। और जब इसे और थोड़ा सा गोल्डन गोल्डन कर लेंगे और फिर हाई फ्लेम पे हम इसे एक से दो मिनट अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हो कि माशाल्लाह से लो फ्लेम पे बहुत अच्छे से भजिए को कलर आ चुका है।
तो अब हम एक से दो मिनट इसे इस तरीके से पकाएंगे और फिर हम हाई फ्लेम पे इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। एक से दो मिनट हम हाई फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे ताकि इक्वली गोल्डन ब्राउन कलर आए और क्रिस्पी बनकर तैयार हो भजिया। तो आप देख सकते हो कि कितना अच्छा कलर आ चुका है, प्याज बहुत ही क्रिस्प हो चुकी है, भजिया बहुत ही क्रिस्पी बन चुका है। तो अब हम इसे बाहर निकालेंगे और इसी तरह हम बाकी के पकोड़े भी फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि हमारा प्याज पकौड़ा बहुत ही झटपट और बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो चुका है। खाने में भी उतना ही टेस्टी है। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये रेसिपी पसंद आएगी और अगर पसंद आई तो please like share and subscribe करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। बारिश के मौसम पे बहुत ही बढ़िया स्नैक है ये, तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आएगा। अल्लाह हाफिज़।